रतलाम में लगातार हो रही चोरियों की वारदात ने पुलिस की नींद उड़ा दी है जिसे रात्री गश्ट पर सवालिया निशान खड़े हो रहे हैं बीती रात रतलाम के डॉंग्रे नगर में सूने मकान में चोरों ने लाखो रोपे के माल पर हांस साफ कर दिया डॉंग्रे नगर में रहने वाले राज़ा शुवेभा के पटवारी विरेंदर सोलंकी की मकान से अग्याद बदमाश करी 20-12 सोने के आभुशन और 5 लाख की नगदी चुरा ले गए पटवारी विरेंदर सोलंकी अपनी भतीजी की शादी में परिवार के साथ 10 तारिक से जाबुआ गए हुए थे जहां बीती राद बदमाशों ने सूने मकान की खिड़की की ग्रिल तोड़का चोरी की वारदात को अंजाम दिया चोरी की जानकारी सुबह पडोसियों को उस वक्त मिली जवाब पौधों में पानी डालने के लिए पहुँचे थे पडोसी ने ततकाल उनको फोन पर चोरी की सूचना दी और सूचना मिलने के साथ ही विरेंद सिंग सोलंकी रतलाम गले रवाना हो गए थे बहराल चोरी की बड़ी घटना की सूचना मिलने पर दी इंद्याल नगर थाना पुलिस की टीम मौके पर पहुँची और घटना इस तलकी जाच की पुलिस ने मामला दर्च कर चोरों की तलाश शुरू की है बालक मौंटी आया था पानी डालने उसमें देखा थोड़ी से खिड़की खुली दीखी उसको डाउट हुआ तो उसमें देखा सापा साइट से की ग्रिल रखी थी पिर उनको सुचना करी इसके अंदर क्या कुछ गया है जानकारी लगी है नहीं वो आइडिया नहीं है अं और आये भी था है बालक थोड़ी देर रुक के चला गया था यह किसकी शादी में और कहां गये है यह इनके भाई की लड़कीक सादी ने जाबवा गये था